फिर से एक बार आप सबका स्वागत है Technical Khalik में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं gotomeeting application क्या है और इस एप्लीकेशन को किस तरह से यूज किया जाता है। इस एप्लीकेशन में आप ऑडियो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हैं और इस एप्लीकेशन में आप कभी भी मीटिंग ज्वाइन कर सकते हैं और इस एप्लीकेशन में आप खुद भी मीटिंग होस्ट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इस एप्लीकेशन को किस तरह से यूज किया जाता है। सबसे पहले तो आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, जिससे कि मेरे आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना होगा gotomeeting. आपको इस एप्लीकेशन का लोगो कुछ इस तरह का दिखाई देगा। इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे ओपन करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अलाउ में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको इस एप्लीकेशन में कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंटर मीटिंग आईडी और नेम। तो यहाँ पर आप मीटिंग आईडी और नाम डाल करके इस एप्लीकेशन में बिना साइन इन किए आप इस एप्लीकेशन में मीटिंग ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पर आप साइन इन करना चाहते हैं तो यहाँ से साइन इन कर सकते हैं। आपने इसमें साइन अप कर लिया है तो आप इसमें साइन इन कर सकते हैं। आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर साइन इन में क्लिक करना है। उसके बाद आपको ईमेल एड्रेस डालना है, पासवर्ड डालना है और नेक्स्ट में क्लिक करके आप इसमें साइन इन कर सकते हैं। तो अभी हम इसमें क्लिक करेंगे स्टार्ट my free trial, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपको एक ब्राउज़र सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर स्टार्ट फॉर फ्री में क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं get your free 14 days trial. तो यहाँ पर आप 14 दिनों के लिए इस एप्लीकेशन को ट्रायल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है, यहाँ पर आपको अपना लास्ट नेम, यहाँ पर आपको अपना ईमेल एड्रेस, यहाँ पर आप देख सकते हैं अपना फ़ोन नंबर आप डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है। और यहाँ पर आपको जॉब टाइटल डालना है, आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, ये भी ऑप्शनल है। यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है तो हम यहाँ पर पासवर्ड डाल देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर कंपनी साइज सेलेक्ट कर लेना है इस तरह से और यहाँ पर आपको साइन अप में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक चले जाना है, इसे हम बैक कर देंगे और अपना एप्लीकेशन ओपन कर लेंगे। यहाँ पर से एप्लीकेशन ओपन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको साइन इन में क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको साइन इन में क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस डालना है और नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना होगा।
उसके बाद आपको साइन इन में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको इस एप्लीकेशन में कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंटर मीटिंग आईडी और नेम। यहाँ पर आप मीटिंग आईडी और नाम डाल करके मीटिंग ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं योर कैलेंडर इज़ क्लियर. यहाँ पर कोई भी मीटिंग शेड्यूल क्रिएट नहीं किया हुआ है, इसलिए ये अभी क्लियर दिखाई दे रहा है। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं मीट नाउ, यहाँ पर से आप मीटिंग स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको स्टार्ट में क्लिक कर देना है।
उसके बाद आपको यहाँ पर अपना नाम डालना है। उसके बाद सेव में आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। यहाँ पर आप मीटिंग आईडी देख सकते हैं, यहाँ पर नाम दिया हुआ है और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर से आप इस मीटिंग के लिए किसी को आप यहाँ पर इनवाइट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर से आप किसी को भी इस मीटिंग के लिए इनवाइट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर है चैट का ऑप्शन, यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ पर से चैट कर सकते हैं और आप इस मीटिंग को शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ से शेयर कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर से ऑडियो का ऑप्शन मिलेगा, आप इसे ऑन या ऑफ कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सेंड एन इनविटेशन, इस मीटिंग के लिए आप इनविटेशन सेंड करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद है यहाँ पर वीडियो शेयरिंग का ऑप्शन, यहाँ पर आप क्लिक करके वीडियो शेयर कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको माइक्रोफोन का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर से आप इसे ऑन करना चाहते हैं तो इसमें क्लिक करके ऑन कर सकते हैं, इसे बंद कर सकते हैं। यहाँ पर आपको स्क्रीन रिकॉर्ड का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप क्लिक करके आप अपना स्क्रीन रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो यहाँ पर अलाउ करके इसे रिकॉर्ड कर सकते हैं।
उसके बाद आप लास्ट में देख सकते हैं यहाँ पर आपको कॉल का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आप अपने मीटिंग से बाहर जाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको कॉल के ऑप्शन में क्लिक करना है। तो हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर एंड मीटिंग में आपको क्लिक कर देना है। इस तरह से आप अपने मीटिंग से बाहर जा सकते हैं। उसके बाद लास्ट में आप देख सकते हैं सेटिंग का ऑप्शन है, यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर से आपको सेटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पर से आप कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं एक सर्कल आपको दिखाई दे रहा होगा, उसके बीच में प्लस का आइकन है। यहाँ पर से आप अपने मीटिंग के लिए शेड्यूल क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मीटिंग का नाम डालना है, यहाँ पर डेट और टाइम डालना है। उसके बाद आप यहाँ पर मीटिंग कब स्टार्ट होगा आपका मीटिंग उसे डालना है, कब खत्म होगा वो सब आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद आपको ऊपर में टिक मार्क का निशान में क्लिक कर देना है। इस तरह से आप यहाँ पर मीटिंग सेट कर सकते हैं। इस तरह से आप इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय, थैंक यू.